प्रोक्सी सर्वर के इंस्टॉलेशन इस वीडियो में हम प्रोक्सी सर्वर का एक थर्ड पार्टी सॉफ्टिवर यूज़ कर रहे हैं जिसका नाम है विन गेट विन गेट प्रोक्सी का एक विन गेट यह है कि आप इसको विन घूज़ के किसी भी क्लाइंट बेस्ट ओपरेटिंग सिस्टम के ऊपर इंस्टॉल कर सकते हैं जैसे कि विन डूज़ एकस्पी विंड़ुस विस्टा या विन डोस こर्स्वर कर सकते हैं तो आपको 3 user license के लिए कोई extra charges नहीं पे करने पड़ते तो अगर आप चाहते हैं कि एक बिल्कुल छोटे office में किसी तरह की security प्रोवाइड करना या फिर DNS, caching वगरा तो आप इसे use कर सकते हैं. इस install करने के लिए हम एक scenario लेते हैं, तो आपके सामने screen पर एक scenario है, जो कि method 4 है, जिसे हमने proxy server के last video में discuss किया था, इसमें हमारा router internet से connected है और कुछ computers switch से connected है, इस router और switch के बीच में हमने proxy server के है, यानि कि इस proxy server के उपर दो NICs ये network interface cards installed है और इस proxy server का जो NIC, DSL router की तरफ faced है, उसके उपर हमने एक IP address configure किया है, 192.168.1.25, default mask, C class वाला, और उसके बाद DSL router का address, जो कि एक gateway की तरह act कर रहा है, 192.168.1.1, और DNS server address, 8.8.8.8, इसके उपर configured है, इसी तरीके से, इस proxy server के दूसरे interface के उपर, जो कि clients की तरफ facing है, या switch से connected है, और इसी switch से, दूसरे clients भी connected है, हमने एक और IP address configure किया है, 10.10.10.125, और जो उसका mask हमने use किया है, वो है 255.255.255.0, और इसी range में से हम IP addresses इन clients को provide करेंगे, ये IP address हम dynamically भी provide कर सकते हैं, यानि कि हमारा proxy server में, एक option है कि अगर हम DSCP की services इस पे enable कर दें, तो ये हमारे clients को IP addresses provide कर सकता है, और अगर आप चाहें, तो आप statically भी ये IP address अपने clients को दे सकते हैं, इसके लावा इन clients के उपर जो important और ध्यान देने वाली बात है, वो ये है कि इसका gateway हमारे proxy server का interface, जो कि इन clients की तरफ phased है, वो होगा, तो इन सभी के उपर हम जो gateway configure करेंगे, वो होगा 10.10.10. क्योंकि इसी interface के थूँ, ये सभी clients बाकी दुनिया से या internet से connect होंगे, तो चलिए, proxy server की installation के लिए, हम चलते हैं अपने Windows 7 system के उपर, तो देखिए, मैं अपने Windows 7 system के उपर आ गया, और यहां पर हमने इस system के उपर, दो network interface cards, install की हूँ है, जलिए, इनके IP addresses चेक कर लेते हैं, तो देखिए, वो NIC जो internet से connected है, यानि के हमारे DSL router से, उसके उपर जो IP address, subnet mask, default gateway और DNS server address configured है, जो कि match करता है, जो अभी अभी मैंने आपको configuration देखाई, इसी तरीके से, दूसरे NIC के उपर भी IP address configured है, जो मैंने आपको अभी अभी दिखाया, यानि के 10.10.10.125, लेकिन यहां पर हमने default mask ना यूज करके, 255.255.255.0 subnet mask को यूज किया है, इतना होने के बाद, मैं Internet Explorer को open करता हूँ, और यहां पर मैं लिखता ह और इसमें से first link या first suggestion को click करता हूँ, और आपके सामने Wingate proxy का latest version 7.31 आपके सामने screen के उपर है, जो कि 26.4 MB का है, यहां पर देखिए now with free 3 user license, तो आप इसको free use कर सकते हैं और आपको 3 user license भी मिल रहे हैं, इसके इलावा अगर आपकी requirement जादा है, तो आप इसका license purchase भी कर सकते है otherwise यह आपको one month के लिए free of cost भी मिलता है, ताकि आप इसकी trial अपने environment में कर सके हैं, तो इसे click करके यहां से इसे download कर सकते हैं, तो मैंने इसको already download कर रखा है, तो इस install करने के लिए, मैं इसे double click करता हूँ, इस installer file को, आपसे permission मांग रहा है, yes को click करते हैं, तो देखिए installation का process start हो कर की, तो यहां से कर सकते हैं, space requirement के बारे में आपको बताया जा रहा है, next को click करते हैं, यहां पे आपके सामने packages आ रहे हैं, wingate services, wingate management और wingate network driver, तो सभी default selected है, हम next को click करते हैं, यहां पे आप अपने admin का email address, enter कर सकते हैं, और कौन यह email या किसके भिहाप पे, यह administrative alerts भेजे जा और next को click करके, installation का process start करते हैं, इस installation के process में कुछ समय लगेगा, तो उतनी दिर के लिए हम video को pause करते हैं, और जैसे ही यह complete होता है, हम video continue करेंगे, तो देखें, installation का process complete हो गया है, finish button को click करते हैं, और इसकी कुछ settings, system को reboot करने के बाद ही update होंगी, और यह fully functional reboot होने के बाद ही work कर पाएगा, तो हम इस system को yes button को click करके reboot करते हैं, तो इसमें भी कुछ समय लगेगा, तो उतनी दिर के लिए मैं video को pause करता हूँ, और जैसे ही यह reboot होता है, video continue करेंगे, देखें, Windows 7 system जो की अब proxy server की तरह act करेगा, restart हो गया है, यहाँ पे देखें, मैं start को click करता हूँ, और all programs को click करता हूँ, तो देखें, यहाँ पे wingate folder आपको दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे हमारे पास कुछ management tools हैं, हम इसको यहाँ से uninstall कर सकते हैं, uninstall को click करके, wingate advanced options, wingate engine monitor, wingate management, यहाँ पे आपको कई options दिखाई दे रही हैं, हम show hidden icons को यहाँ से click करते हैं, और यहाँ पे भी दे remote management connection, इसमें local host यानि के आप इसको manage कर रहे हैं, इसी local system से, मैं connect करता हूँ, देखें, first time यह start हो रहा है, और आपके सामने देखे, license से related एक information आ रही है, कि यह currently unlicensed है, और आपको इस license को purchase करना होगा, हम ok button को click करते हैं, अब यहाँ से आप online होने चाहिए, अगर आप इसका license purchase purchase करना चाहते हैं, या आप इसको register करवाना चाहते हैं, तो इस समय हम online है, हम यहाँ से next button को click करते हैं, आपके सामने देखे, यहाँ पर two options आ रही है, activate a purchase license, आप यहाँ से key enter कर सकते हैं, या फिर activate a free fully featured 30 day trial, यानि के आप इसका full version use कर पाएंगे 30 days तक as a trial, या फिर आप license को भी activate कर सकते हैं, तो हम यहाँ से 30 day trial वाला license activate करते हैं, ताकि कुछ दिन हम इसको चला के देख सकें, और next button को click करते हैं, यह proxy server, wingate की site से connect करने की कोशिश कर रहा है, और वहाँ से इस product को, यानि के wingate proxy को activate करवाने की कोशिश कर रहा है, तो इसे कुछ समय लग सकता है, उ जैसे ही finish होता है, हम video continue करेंगे, तो देखें, trial activation request succeeded, यानि के 30 days trial वाला activation इस product का हो गया है, और हम इसे 30 days सक try कर सकते हैं, मैं यहाँ से finish button को click करता हूँ, आपको licenses की information को update करने के लिए, आपको wingate proxy को restart करना पड़ेगा, जिसकी यह आपको option भी दे रहा है, हम yes button को click करते हैं, तो हमारी यह wingate proxy restart हो रही है, और इस बार इसने हमसे एक user database information पुछी है, हम next button को click करते हैं, और देखें, यहाँ से आप user database provider को select कर सकते हैं, तो default option में है wingate user database engine, या फिर यहाँ से drop down list से हम active directory connector को use कर सकते हैं, यानि कि active directory के users को और groups को हम यहाँ पे use कर सकते हैं, या फिर windows के users और groups को भी यहाँ से हम use कर सकते हैं, जो windows के पुराने users हैं, या जीने थोड़ा experience है, वो जानते होंगे कि active directory हमें एक enterprise network को manage करने में help करती है, और इसके उपर हमने बहुत सारे videos बना रखे हैं पहले से, आप वहाँ से help ले सकते हैं कि active directory को कैसे हम use कर सकते हैं, तो wingate को आप active directory के साथ भी use कर सकते हैं, या फिर आप work group environment में windows users and groups के साथ भी use कर सकते हैं, तो मैं यहाँ से default option को ही रहने देता हूँ, अगर आपकी choice हो तो आप यहाँ से कोई और option को select कर सकते हैं, इस option को select करने के बाद हम जिन users पे या groups पे policies लगाना चाहते हैं, वो users हमें wingate में create करने प आपको information दी जा रही है इसके बारे में, हम finish बटन को click करके ok बटन को click करते हैं, तो देखे हमारा wingate management एक बार फिर से restart हो रहा है, तो देखे यह restart हो गया है, और यहाँ पे left side में देखे navigation pane है, जहाँ पे बहुत सारी options हैं, जिनके तुरू आप इस wingate proxy को manage कर सकते हैं, यहाँ से आप DHCP को click करके DHCP की services install कर सकते हैं, जो कि अभी enabled नहीं है, धुबारा से welcome screen के उपर जाते हैं, और यहाँ पे देखे एक option है, configure your network adapters, तो पहले हम यह चेक कर लेते हैं कि जिस planning के according हमने अपने IP addresses को server के उपर configure किया था, क्या हमारा proxy server उसे उसी तरीके से देख रहा है कि नह रहे हैं, local area connection और local area connection to और इनका status enabled है, उसमें से हमारा 192.168.1.25 वाला address internet से connected है, मैं इसे right click करके इसकी properties में जाता हूँ, और देखे यहाँ पे इसने इसे auto detect कर रखा है और currently इसे internal network मान रखा है, मैं यहाँ से external untrusted network जो की internet से connected है, radio बेटन को select करता हूँ, ok बेटन को click करता ह तो देखे अब इन में से हमारा जो IP address internet से connected है, उसे मैंने external यहाँ से बना दिया है, और local area connection to जो की हमारे internal network से connected है, उसे मैंने internal ही रहने दिया है, यानि कि इस wingate proxy की installation और basic configuration हमने कर ली है question time, आप मुझे एक question का answer दीजिए, आप मुझे बताइए कि हम wingate proxy को active directory के साथ use कर सकते हैं यह नहीं, आप इस question का answer next 20 seconds में नीचे comments में जरूर type करें अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो आप like बटन को क्लिक करें, और अगर आप latest वीडियो की information अपने mail box में चाहते हैं, तो आप subscribe बटन को क्लिक करें तो इस वीडियो में हमने wingate proxy server के installation सीखी और इसके साथ साथ उसकी एक basic configuration भी सीखी, तो इस वीडियो में इतना है, thanks for listening